सरकार की ओर से नियुक्त जांचकर्ताओं की एक रिपोर्ट के अनुसार इस साल जनवरी में नेपाल में हुए प्लेन हादसे का कारण शायद पायलट की गलती से प्लेन की पावर सप्लाई काट देना था। इस प्लेन हादसे में कुल बहत्तर लोगों की जान गई थी, जिनमें दो बच्चे भी थे। रिपोर्ट के अनुसार पावर सप्लाई कटने से प्लेन को धक्का मिलना बंद हो गया और वो हवा में एक जगह पर रुक जाने की स्थिति में पहुंच गया। नेपाल की राजधानी काठमांडू से पोखरा जा रहे येती एयरलाइंस का ये विमान पोखरा के पास गिर गया था। यह हादसा 15 जनवरी को हुआ था। इस हादसे को बीते 30 साल का सबसे दर्दनाक हादसा बताया गया था। हादसे का शिकार हुआ ये विमान एटीआर सेवेंतर था। 15 जनवरी के दिन ये उस विमान की तीसरी उड़ान थी। इससे पहले विमान दो बार काठमांडू से पोखरा तक का सफर कर चुका था। ये निजी विमान पोखरा हवाई अड्डे से महज डेढ़ किलोमीटर दूर सेती नदी के पास की खाई में जा गिरा था। हादसे के तुरंत बाद राहत कार्य शुरू किया गया, जिसमें सौ से अधिक नेपाली सेना के जवानों को लगाया गया। जांच कर रही समिति के एक सदस्य और एरोनॉटिकल इंजीनियर दीपक प्रसाद बस्तोला ने समाचार एजेंसी रॉयटर्स को बताया, विमान पहले ही गति में था, इसलिए मोमेंटम के कारण विमान करीब उनतालीस सेकंड तक हवा में रहा, फिर जमीन पर आ गिरा। उन्होंने समझाया कि हो सकता है कि पायलट ने फ्लैप लीवर का इस्तेमाल करने की बजाय कंडीशन लीवर का इस्तेमाल किया, जो पावर सप्लाई कंट्रोल करता है, और उसे फेदरिंग पोजीशन में रख दिया। वो कहते हैं, इससे इंजन अचानक बंद हो गया और विमान चलाने के लिए जरूरी धक्का नहीं मिला। रिपोर्ट के अनुसार दोनों इंजन प्रोपेलरों के अनजाने में फेदरिंग पोजीशन में आने के बाद चालक दल इस समस्या की पहचान नहीं कर पाया और क्रू अलर्टिंग पैनल के चेतावनी देने के बावजूद समस्या नहीं सुधार पाया। रिपोर्ट में हादसे के अन्य कारणों के बारे में कहा गया है कि इसमें तकनीक और कौशल के मामले में चालक दल को उचित प्रशिक्षण न मिलना, उन पर काम का दबाव और तनाव और स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोटोकॉल्स का पालन नहीं करना शामिल है।